बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तीन मई 2024 हमारी जो वीडियो का टॉपिक है वो बेसिकली है जी Pakistan के अंदर रियल एस्टेट के हवाले से बहुत सारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी रिक्वेस्ट थी कि रियल एस्टेट के अंदर अगले छः महीने में Pakistan के अंदर क्या होने जा रहा है और कहाँ इन्वेस्टमेंट हमें करनी चाहिए, और यही हमारी वीडियो का टॉपिक है। देखिए जी, हाउसिंग सोसाइटी समेत बिल्डर्स को टैक्स नेट में लाने पर Pakistan के अंदर एक बड़ी पेशरफ्त हुई है और तफसील आमने सामने आ गई है। एफ बी आर की तरफ से यकम जुलाई 2024 से गैर जितने भी इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी जो वैल्यू है वो जारी हो जाएगी और Federal Board of Revenue developers और डेवलपर्स यानी कि जो नई हाउसिंग सोसाइटीज़ हैं उनको टैक्स नेट में लाने में नाकाम हो गई है। और एफ बी आर की तरफ से यकम जुलाई 2024 से जितनी भी Pakistan के अंदर आ, जो प्रॉपर्टीज़ ट्रांसफ़र नहीं उनकी बढ़ती हुई वैल्यू जारी करने की तवक्को है। और एफ बी आर ने सूबाई हुकूमत से ये मुशावरत भी किया कि Pakistan भर में जितने भी प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी वैल्यूएशन टेबल्स को अपडेट करने का अमल शुरू कर दिया है, जिसके बाद उनकी वैल्यू जारी की जाएगी और उसके मुताबिक I am F के जो आगे टैक्सेस लगे हैं वो उसके मुताबिक लगाए जाएंगे। गैर मनकुला जायदादों की आखिरी जो वैल्यूएशन है वो मार्च 2022 में की गई थी Pakistan में, और एफ बी आर की तरफ से नई हाउसिंग सोसाइटीज़ को टैक्स नेट में लाने के अज़म के बाद पिछले दो वर्ष में सालों में मुल्क भर में जितने भी इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ हैं उनके नए रेट्स में इजाफा नहीं किया गया था। अब ये इजाफा होगा। तो इससे ये है कि आप ये ज़रूर देखेंगे जो नई सोसाइटी है वहाँ पर अगर आप प्लॉट ले रहे हैं तो आप थोड़ा सा वेट करें, क्योंकि एफ बी आर जो नए इकदाम कर रही है अभी थोड़ा सा वेट करें, रियल एस्टेट के अंदर इन्वेस्टमेंट से गुरेज करें, टैक्सीज को देखें, अगर लेनी भी आप प्रॉपर्टी तो कमर्शियल में ख़रीदें या कोई रेंटल वैल्यू जो आपको जनरेट करके दे वो ख़रीदें आप। और F B R real estate sector के दरमियान इस बात पर इत्तफाक हुआ था कि फ़िलहाल एफ बी आर अगस्त 2023 में जितने भी इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी बढ़ती वैल्यू जारी नहीं करेगा। अब रियल एस्टेट सेक्टर की जितनी भी मुतलका एसोसिएशन हैं उन तमाम तरह से मुशावरत की गई है और नई वैल्यू पर काम करने के लिए हर शहर में कमेटियाँ बना दी गई हैं। और इसके बाद डेवलपर्स और बिल्डर्स ने जितनी भी रीजनल टैक्स ऑफिस हैं उनके साथ मुशावरत की और अपनी वैल्यूएशन को हतमी शक्ल दिया और तयशुदा रेट से एफ बी आर को आगाह कर दिया गया। तब इस मामले पर मज़ीद कोई पेशरफ्त नहीं हुई। अभी तवक्को तवक्को यही की जा रही है कि गैर मनकुला जितनी भी जायदादें हैं उनके नए रेट्स जून 2024 में बताए जाएंगे, जो यकम दो जुलाई 2024 से लागू होंगे। मैंने आपको पहले बताया था कि जून में बजट अनाउंस हो रहा है, I am F taxes लगाएगा, उसके बाद ही ये रेट्स निकालेंगे। वफाकी टैक्स मोहतसब एम टी ओ ने एफ बी आर को ये हिदायत की थी कि जितनी भी इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ हैं उनकी दुरुस्त जो वैल्यूएशन है उस पर इम्प्लीमेंट के लिए जितने भी पोश एरियाज़ में हाउसिंग स्कीम्स हैं उनकी रियल टाइम बेसिक बेस पर आ, जो वैल्यू है उसकी वैल्यू की जानी चाहिए।
दूसरा ये कि आपको बता दूं, Pakistan के अंदर इस वक्त रियल एस्टेट के अंदर आप अगर छः महीने में कोई इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो सिर्फ कमर्शियल प्रॉपर्टीज़ में आप इन्वेस्टमेंट करें, कोई भी नई प्रॉपर्टी के अंदर आप इन्वेस्टमेंट ना करें जो कि हाउसिंग सोसाइटीज़ बेस करती है। ऐसी जितनी भी रियल एस्टेट की इन्वेस्टमेंट होगी आपकी, खासकर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को मैं रिकमेंड करना चाहूँगा, अगर आप Pakistan and World TV के परमानेंट व्यूवर्स हैं तो रियल एस्टेट में अगर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो हम कमेंट सेक्शन में अपना जो व्हाट्सएप नंबर और व्हाट्सएप ग्रुप है वो पिन करें। इस तरह की कोई भी इन्वेस्टमेंट करनी है तो लाजमन Pakistan and World TV से मुशावरत करें। बाकी फ़ी अमान प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट करने से अभी टिल जून तक गुरेज़ करें। अगर ख़रीदनी है तो कमर्शियल प्रॉपर्टी ख़रीदें या रेंटल प्रॉपर्टी ख़रीदें। बाकी इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोज़ में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा जी। अल्लाह हाफिज़।